आप सबके बीत्तर बैठी हुई माता रानी को बगवान को इश्वर को परनाम करता हूँ दोस्तों आप रहानियत के सफर के साथ ही हो स्पिर्चिल जर्नी के साथ ही हो तो जैसे जैसे हम सफर करते हैं तैसे तैसे रास्ते में बहुत से अनुभव होते हैं जैसे दियावी सफर में भी कभी कभी कहीं कांटे कभी पत्थर कभी फूर कभी पेड कभी ग्रीनरी कभी बारेश सब कुछ मसूस होता है ऐसे इस सफर में होता है इस सफर का मज़ा अपनी जगा है इसमें ध्यान में जब कभी कोई आपको कटू अन्बभ होता है आप रुहानियत के सफर में होते हो आपको कोई आंसू आ जाते है बच्पन की कहानी जाद आने लगती कोई किसी ने दर्द दिया हो, किसी ने दुख दिया हो वो याद आने लगता है, कभी कुछ ऐसे द्रिश्या जो हमारे से लिंक नहीं करते तो समझ ले न, कि आपके पास्ट लाइफ के कर्म जो है उनका नाश हो रहा है आपके जो पास्ट कर्म, लाइफ के बुरे कर्म किये थे उनका विनाश हो रहा है इसमें लग से पहले आपको एक परसूती साधना बताई हुई है जब ऐसा ज़्यादा होने लगे उसको कर ले और परसूती साधना में भी नभी चक्रा ही काम आता है और अभी मैं तो ऐसे कहूँगा दोस्तों कि साधना का मिला चल रहा है साधना का उत्सव चल रहा है बड़े धंग से बनाया रिशी मुनियों ने शराद, शरावन मास, शराद, शरावन मास में भगवान शंकर के प्रती साधना मल मास, परशोतम मास शराद में पित्रों के प्रती, शरधा, फिर नवरात्री मा का ध्यान, शिवशक्ती की साधना जैसे आपके उपर शिवशक्ती की क्रिपा होती है तो फिर आपको क्या मिलता है धंत्रयोद्शी को भगवान ध्रवंत्री जी का अशिरवाद आपकी हेल्थ अच्छी रहे भगवान कबेर का अशिरवाद आपके धानत औरत की कमीन आए और फिर काली चौदर्स जो 13 तरीक को आएगी 13 न्वंबर को 12 को दंते रिश्ट और 13 न्वंबर को महा काली जी का दिन अपने आपको शक्ति शाली करने का दिन आप अभी से तेयारी करके रखें कि उस दिन पूरी रात्री साध्ना करनी है जितनी मैक्सिमाम कर पाएं और महा काली को ही जाद करना क्लीम काली काइन मैं, क्लीम काली काइन मैं, क्लीम काली काइन मैं, जो डीपली गए हैं, जो अडवास वाले हैं, जो और अडवास वाले हैं, उनको लग से बता दिया जाएगा, पर सभी लोग क्लीम काली काइन मैं का जाब कर सकते हैं, और धन्तिरोद से ही आप तेल का और घी का अखंड दीपक जला दें जो दिवाली के नेक्स दे तक चलता रहे और दिवाली को फिरमा लक्ष्मी जी की साधना जैसे आपने दिशारें से शुरू की थी इसी तरह दिवाली तक इस साधना को लेते जाना और मंतर आपके इस साधना का साथी है मंतर हमारा एम नहीं है इस बात को समझने की कोशिश करना कि कुछ लोगों ने मुझे पूशा कि जब हम साधना करते हैं ध्यान में जाते हैं तो हम मंतर भूल जाते हैं कभी लगता है कि दूसरा मंतर शुरू हो जाता है कभी लगता है कुछ होता तो आप तब इश्ट के चटनों में चलेगे इश्ट के हवाले हो गए आपको मंतर जो है उस मकाम तक कहुंचाने का साथी है आपका मंतर आपका मेर एम नहीं है मंतर आपका गोल नहीं है जबर्दस्ती मंतर नहीं करना जैसे आपको आपको मानलो लंडन से न्यू यार्क आना तो निव जार्क पहुंच गे फिर भी फ्लाइट से उतर नहीं रहे हो फ्लाइट को छोड़नी रहे हो तो फिर आपको कोई वेवकूफ कहेगा इसी तरह से बाहर आओगे कान से इंवीग्रेशन होगी होटर पहुंचओ तो जैसे जैसे आप पहुंचते जाओगे उस स्टेज को आगय आगय बदलते जाना इसलिए मंतर करो दिर में करो रात में करो आप अपनी शांस को शाश को बाच करते रही है जैसे आपका mentar से उठनी पाते हो फिर मंतर करने लग जाते हूं तो टेक्निकल हो जाएगा जैसे पानी की टेप खोली पानी भर गया तो उसको बंद कर दोगे और पानी को जो आए करोगी इस चीज का जरूर ध्यान रखें शोटी सी बात है पर मैं इसको कहना चाहूंगा पेरे साथ भी ऐसा बहुत बार होता होगा अभी आप साधना के दूसरे वद्यारती हो आपकी क्लास अपग्रेड हो रही है उसके अपग्रेड क्लास को अंजाय करें महारानी बहुत-बहुत कृपा करें बहुत-बहुत आपको शक्ती दें आपके गोल संकर पूरे हो आपके अंतर बैठे कर दो कर दो